पाठ 21 पत्र लेखन letter writing. पत्र लेखन एक कला है। इस कला का संबंध हमारे जीवन से है। जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए अच्छे व प्रभावी पत्र लिखना आवश्यक है। कुछ पत्रों के उदाहरण नीचे दिए जा रहे हैं। एक, रुपए मंगवाने के लिए पिता को पत्र। चौवन नयागंज, कानपुर। दिनांक 25 जनवरी 2013। आदरणीय पिताजी, सादर प्रणाम। आपका पत्र मिला। घर की कुशलता का समाचार पाकर प्रसन्नता हुई। मैं यहाँ स्वस्थ हूँ और मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है। इस वर्ष शीतावकाश में घर आना संभव नहीं होगा, क्योंकि शीतावकाश में हमारे विद्यालय के छात्र दक्षिण भारत की यात्रा पर जा रहे हैं। चूँकि यह यात्रा हमारे विषय से संबंधित है, अतः जाना अनिवार्य है। वहाँ दक्षिण भारत के प्रमुख ऐतिहासिक एवं धार्मिक स्थलों का भ्रमण कराया जाएगा, जिससे ज्ञान की वृद्धि और मनोरंजन दोनों का लाभ प्राप्त होगा। अतः आपसे अनुरोध है कि आप इस यात्रा के लिए एक हजार रुपए मनी ऑर्डर अथवा ड्राफ्ट द्वारा भेजने की कृपा करें। सफर के विषय में चिंता न करें। कक्षाध्यापक के अतिरिक्त कई अध्यापक गण भी साथ रहेंगे। आदरणीय माता जी को सादर चरण स्पर्श कहिएगा। आपका आज्ञाकारी पुत्र अनुरूप अस्थाना। दो, अपने मित्र को जन्म दिवस की उपलक्ष्य में बधाई पत्र। चंद्रनगर 417 बटा चार, आलमबाग, लखनऊ। दिनांक 8 जनवरी 2013। प्रिय मित्र अक्षत, सस्नेह नमस्ते। तुम्हारे जन्मदिन का निमंत्रण पत्र प्राप्त हुआ। इस अवसर पर आमंत्रित करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मित्र, इस शुभ अवसर पर उपस्थित होने की बहुत ही इच्छा थी, परंतु स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों के कारण उपस्थित हो पाना संभव नहीं होगा। मैं तुम्हारे लिए शुभकामनाएं भेज रहा हूँ। ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वह तुम्हें लंबी उम्र और हर मार्ग पर सफलता प्रदान करे। भावी जीवन स्वर्णिम आभा एवं खुशहाली से भरा हो। अगले वर्ष आने की पूर्ण कोशिश करूंगा। मैं एक छोटा सा उपहार भेज रहा हूँ, आशा है पसंद आएगा। आदरणीय चाचा जी एवं चाची जी को मेरी ओर से सादर चरण स्पर्श कहना। तुम्हारा प्रिय मित्र सक्षम खन्ना।
तीन, पुस्तक मंगवाने के लिए पुस्तक विक्रेता को पत्र। सेवा में प्रबंधक महोदय, अमीनाबाद बुक डिपो, अमीनाबाद, लखनऊ। विषय, पुस्तक मंगवाने हेतु पत्र। श्रीमान, कृपया निम्नलिखित पुस्तकें वीपीपी द्वारा नीचे लिखे पते पर शीघ्र से शीघ्र भेजने का कष्ट करें। सभी पुस्तकें नवीनतम संस्करण की ही होनी चाहिए। यह भी ध्यान रखा जाए कि पुस्तक मैली व फटी हुई न हो। आपके नियम अनुसार दो सौ रुपए का मनी ऑर्डर भेज रहा हूँ, जिसमें वीपीपी का खर्च भी सम्मिलित है। पुस्तकें एक, Hindi व्याकरण, कक्षा आठ, दो प्रतियाँ। दो, अंग्रेज़ी व्याकरण, कक्षा आठ, दो प्रतियाँ। तीन, गणित, कक्षा छह, दो प्रतियाँ। भवदीय हंसराज आहूजा, केंद्रीय विद्यालय छात्रावास, केंद्रीय विद्यालय बाराबंकी, दिनांक 18 फरवरी 2013। चार, छात्रवृत्ति हेतु प्रार्थना पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, केंद्रीय विद्यालय वाराणसी। विषय, छात्रवृत्ति प्राप्त करने हेतु प्रार्थना पत्र। श्रीमान जी, सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा आठ अ का छात्र हूँ। मेरा पढ़ाई का रिकॉर्ड अच्छा रहा है। पिछले कई वर्षों से मैं कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त कर रहा हूँ। महोदय, इस वर्ष परिवार की आर्थिक स्थिति कुछ खराब हो गई है, जिसके कारण पिताजी के व्यवसाय में अचानक अनेक परेशानियाँ आ गई हैं। पिताजी इस नाजुक परिस्थिति में मेरी पढ़ाई का खर्च वहन करने में असमर्थ हैं। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे इस वर्ष रुपए 200 की मासिक छात्रवृत्ति प्रदान करें, ताकि मेरी पढ़ाई निर्विघ्न चलती रहे। आपके इस सहयोग और कृपा के लिए मैं आपका अत्यंत आभारी रहूँगा। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य सौम्य टंडन, कक्षा आठ अ, दिनांक आठ जनवरी 2013। पाँच, नगर निगम अध्यक्ष को मोहल्ले की सफ़ाई के विषय में प्रार्थना पत्र।
सेवा में माननीय स्वास्थ्य अध्यक्ष महोदय, नगर निगम, लखनऊ। विषय, कूड़ा प्रबंधन हेतु प्रार्थना पत्र। श्रीमान जी, मैं इकबाल खेड़ा क्षेत्र का निवासी आपका ध्यान मोहल्ले की सफ़ाई की ओर आकृष्ट करना चाहता हूँ। मोहल्ले का एकमात्र पार्क कूड़ा फेंकने का सुलभ स्थान बन गया है। यहाँ नालियों का पानी भी इकट्ठा होता रहता है। जमादार भी अपनी जिम्मेदारियों की अवहेलना करते हुए कूड़ा करकट यहीं डाल जाता है। हफ्तों यहाँ कूड़ा सड़ता रहता है। यहाँ दुर्गंध से लोगों का जीना दूभर हो गया है। मच्छर तथा मक्खियों के झुंड मंडराते रहते हैं, जिससे अनेक संक्रामक बीमारियाँ फैलने का खतरा है। अतः आपसे अनुरोध है कि इन परेशानियों को दूर कराने की उचित व्यवस्था करें। भवदीय सलीम दुर्रानी, इकबाल खेड़ा, दिनांक 18 मई 2013। छह अपने मित्र को शीतावकाश अपने साथ बिताने का निमंत्रण देने के लिए पत्र। एलबीएस छात्रावास, इलाहाबाद, दिनांक 4 जनवरी 2013। प्रिय मित्र परितोष, सप्रेम नमस्ते। बहुत दिनों बाद तुम्हारा पत्र प्राप्त हुआ। त्रैमासिक परीक्षा में सफल होने पर बधाई। मित्र, हम लोग अवकाश परिवार के साथ मिलकर ही बिताते हैं, परंतु अब मैं लखनऊ आ गया हूँ। मैं चाहता हूँ कि इस बार शीतावकाश तुम हमारे साथ बिताओ। यहाँ घर के पास ही एक पार्क है, जहाँ हम लोग शाम को विभिन्न खेलों का आनंद उठाएँगे। सुबह हम लोग सैर करने चलेंगे। इससे तन और मन दोनों स्वस्थ रहते हैं। हम लोग शहर के विभिन्न ऐतिहासिक स्थलों एवं पर्यटन स्थलों में घूमने चलेंगे, जैसे इमामबाड़ा, रेसिडेंसी, चिड़ियाघर, अजायब घर, विभिन्न पार्क आदि। मैंने अभी से सारे कार्यक्रम तैयार कर लिए हैं। मेरी माताजी एवं पिताजी का भी तुम्हें आमंत्रित करने का आग्रह है। अपना कार्यक्रम बनाकर शीघ्र उत्तर देना। चाचा जी एवं चाची जी को सादर चरण स्पर्श। तुम्हारा अभिन्न मित्र अनिमेश पांडे।